Shiba Inu का पंप कब आएगा? बहुत सारे शिबा इनु के होल्डर सिर्फ इसी इंतजार में है कि शिबा इनु का पंप कब आएगा, और इस इंतजार में भी है कि शिबा इनु का एक अच्छा बड़ा पंप आएगा, एक अच्छी रैली आएगी, तो वो क्या होंगे, शिबा इनु से रिटायर भी हो जाएंगे। रिटायरमेंट प्लान भी सेट कर रखे हैं बहुत सारे लोगों ने। मतलब इतना होप है बहुत सारे लोगों को शिबा इनु से, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको शिबा इनु से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है। शिबा इनु डेड हो चुका है उनकी नज़र में, और बहुत सारे लोग अब शिबा इनु को कुछ नहीं समझते। ठीक है, सबकी अपनी अपनी चॉइस है, अपना अपना डिसीजन है। कहते हैं ना, जितना पुराना खिलाड़ी और जितनी शांति उतनी भयंकर पंप लेके आती है। और ये हमने मार्केट में देखा है, शिबा इनु का पंप नॉर्मल पंप नहीं आता। जितनी शांति शिबा इनु के प्राइस में चल रही है, जब ये शांति ब्रेक होगी तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ी और खतरनाक वाली रैली दिखेगी। क्यों? क्योंकि already Shiba Inu first year जब आया था मार्केट में काफ़ी अच्छा पंप दिखाया था, अगस्त 2020 में आया था और अक्टूबर 2021 तक बहुत बड़े पंप दिखाए। इतना बड़ा पंप दिखाने के बाद आराम भी खूब किया है। 2022 में मार्केट गिरी, 2023 में कुछ नहीं हुआ, 2024 में अब तक 350% की रैली है। लेकिन अक्टूबर का जो महीना आ रहा है वो इस बार गेम चेंजर मंथ हो सकता है शिबा इनु के लिए। बात करेंगे शिबा इनु की, क्या अपडेट्स हैं, क्या न्यूज़ है और क्या चल रहा है। शिबा इनु का प्राइस इस टाइम पे चल रहा है 0.4 टाइम 0, 16 और 17 के लेवल्स के बीच में। 16 17 का बंधन चल रहा है। अच्छा भला 2 तक लेवल पहुंच गया था, लेकिन परसों Wazirx पे हैक हुआ और Wazirx जब हैक हुआ 235 मिलियन डॉलर्स के, तो उसमें सबसे ज़्यादा टोकन्स जो थे वो शिबा इनु के थे। मतलब 5 Trillion शिबा इनु भी हैक हुए और सेल हुए। थोड़ा सा प्राइस में डंप आया, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। मार्केट संभला हुआ है इस टाइम पे, शिबा इनु भी थोड़ा सा खुद को मेंटेन कर रहा है, लेकिन कुछ अपडेट्स हैं वो आपके साथ डिस्कस करना ज़रूरी है। सबसे पहले तो बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि Wazirx हैक हुआ है, शिबा इनु सेल हुआ है हैकर की तरफ से, तो क्या कोई प्रॉब्लम है, क्या शिबा इनु और प्राइस नीचे गिर सकता है? देखो, गिरेगा तो मार्केट के अकॉर्डिंग गिरेगा। लास्ट वीक जुलाई का थोड़ा सा डामाडोल वाला हो सकता है, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ यहाँ पे बिटकॉइन के अकॉर्डिंग ही प्राइस चलने वाला है। और पिछले कई हफ्ते, बहुत हफ्ते बीत चुके हैं, I think 2-3 महीने बीत चुके हैं। शिबा इनु की जो रैली आई थी उसके बाद शिबा इनु नीचे ही चल रहा है, तो एक अच्छा लेवल फिर से मिल चुका है यहाँ पे बाय करने का, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगस्त का महीना आ रहा है, अगस्त का महीना आ रहा है, अगस्त का महीना बड़ा स्पेशल है। और आपने देखा क्यों स्पेशल है उसके बारे में बात करेंगे। हमने देखा शिबा इनु का ना हैक हुआ 5 Trillion का और हैकर ने तुरंत सेल किए शिबा इनु, लेकिन इसके अलावा वेल्स ने भी आज हलचल किया। आज 2.7 Trillion के करीब शिबा इनु गए हैं अननोन वॉलेट के अंदर। में भी ये बाइंग हो सकती है, ठीक है, वेल की तरफ से। जहां नेगेटिव न्यूज़ होती है, जहां बैड न्यूज़ होती है, वहां हलचल होती है, वहां कुछ स्मार्ट वेल्स ऐसी होती हैं जो मौके का फ़ायदा उठाती हैं। तो 2.7 Trillion Shiba Inu आज मूव भी हुए हैं। अब तक ये सिचुएशन है। तो अब बात कर लेते हैं, अगस्त का महीना आ रहा है। अगर आपको पिछला अगस्त याद हो जब शिबेरियम आने वाला था, 13-14 अगस्त को शिबेरियम की डेट थी, आ गया था, लॉन्च हो गया था और एक इवेंट भी था जिसके अंदर शिबा इनु पार्टिसिपेट कर रहा था, वहीं से लॉन्च किया था शिबेरियम को, लेकिन पब्लिकली लाइव नहीं हुआ था। पब्लिकली लाइव हुआ था 29-30 अगस्त, अगस्त अगस्त के एंड में हुआ था, थोड़ा सा प्रॉब्लम आया था, ठीक है। पूरा एक साल होने को आया, शिबेरियम लॉन्च हो गया, लेकिन शिबा इनु की टीम इतनी सुस्त है, थोड़ी सी हम कहेंगे भैया सुस्ती ज़रूर है। जब तक शिबेरियम से पहले बैक टू बैक अपडेट्स आते थे, कुछ ना कुछ हलचल रहती थी शिबा इनु की टीम के अंदर, लेकिन अब वो हलचल एक साल होने को आया। अगस्त का महीना स्पेशल इसलिए भी है क्योंकि इस बार भी इथीरियम टोरंटो इवेंट होने वाला है 13 टू 14 अगस्त, जो पिछले साल हुआ था। पिछले साल शिबा इनु की टीम ने शिबेरियम को लॉन्च किया था उस इवेंट से। इस बार 13-14 अगस्त को क्या लॉन्च होने वाला है, शिबा इनु की टीम क्या लॉन्च करेगी, ये भी देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें यहाँ पे अगस्त 2020, अगस्त 2020 में शिबा इनु मार्केट में आया था। शिबा इनु का जो आगमन हुआ था ना, शिबा इनु का जो वेलकम हुआ था मार्केट के अंदर, वो अगस्त 2020 में हुआ था। और इस अगस्त को क्या है, शिबा इनु की आप एनिवर्सरी लगा लीजिए, बर्थडे लगा लीजिए, फोर्थ एनिवर्सरी, मतलब चार साल कंप्लीट हो रहे हैं। अगस्त का महीना इवेंट वाला भी है, चार साल कंप्लीट हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हलचल अगस्त में हमको दिखेगी शिबा इनु की, ठीक है, जो अक्टूबर तक शिबा इनु को पीक तक लेके जा सकती है, मतलब नए ऑल टाइम हाई तक लेके जा सकती है। तो पंप कहीं ना कहीं अब आ सकता है शिबा इनु का। अगर आपने तैयारी नहीं की है तो आप कर सकते हो, नहीं करनी चॉइस आपकी है, आ, क्योंकि वेल्स तो चाहती हैं आप भटकें, ठीक है। जिस कॉइन में बड़ा पंप आने वाला उससे आपको पहले भटकाया जाता है, फिर बड़ा पंप लाया जाता है। इतनी ईजिली आपको बड़े प्लेयर्स, रिटेलर्स को, छोटे इन्वेस्टर्स को इतना बड़ा प्रॉफिट ले जाने देंगे तो फिर बड़े प्लेयर्स किस काम के हैं? तो बड़े प्लेयर्स ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते कि वो आपकी जेब में बड़ा पॉकेट, मतलब बड़ा प्रॉफिट डालें, है ना। आपकी पॉकेट में बड़ा प्रॉफिट तभी आएगा जब आप अपना दिमाग लगाओगे, ठीक है। तो सोचिए, समझिए, रिसर्च कीजिए। ये कुछ अपडेट्स थे शिबा इनु को लेके। 13 टू 14 अगस्त शिबा इनु फिर से पार्टिसिपेट कर रहा है इथीरियम टोरंटो के अंदर। इस बार शिबा इनु की टीम क्या लॉन्च करती है, क्या शिबा इनु का स्टेबल कॉइन और ट्रीट टोकन लॉन्च हो सकते हैं, होने चाहिए क्योंकि काफ़ी डिले हो चुका है, ठीक है। यही देखना ज़रूरी है। और ये अब तक की स्टोरी है शिबा इनु की। बाकी अपडेट्स मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।